Welcome dear student to the online classes of SardarVallabhbhaiPatel EnglishMedium School Yawal. My name is Suvarna Patil. Today we are going to learn standard 3rd subject EVS lesson number 16. हमारे लेसन का नाम है Sensory Organs, यानी कि हमारे ज्ञानेंद्रिय। Okay, can you tell Tai is blindfold, यानी कि उसके जो आईज है वह क्या है, क्लोज है, यानी कि आंखें बंद है। Then how did she tell what sound she was hearing. देखो जो ताई है उसके आँख क्या है, बंद है। ब्लाइंड फोल्ड यानी कि आँख बंद होना, वो कैसे है, बंद है, लेकिन बाहर से कौन सी आवाज़ आ रही वह उस, उन, उसको सुनाई दी और वह आवाज़ किसकी है वो भी उसने बताया। Okay, next, what are the different things that Tai has in her hand? How does the boy guess what they are even when he is blindfolded? देखो जो ताई है उसके हाथ में बहुत सारे चीज है, अलग-अलग वस्तुएं है, और जो बॉय है उसके आंखें बंद है, लेकिन फिर भी उसने उस चीजों को ब-, ब-, बराबर आइडेंटिफाई कर लिया। लेकिन वह कैसे किया, उसकी आंखें तो बंद है, लेकिन फिर भी उसने उस ताई के पास जो जो चीज़ है उसको पहचान लिया। What are the different things that Tai has in her hand? How does the boy guess what they are even when he is blindfolded? Both of them are blindfolded now. देखो यहाँ पे भी जो दो दोनों के आंख बंद दिखाई देती है। But they can tell which is a woolly. देखो उनकी आंखें बंद है, लेकिन फिर भी जो स्वेटर वह बना रहे हैं, sweater and which is a cotton shirt. देखो दोनों की आंखें बंद है और फिर भी उन्होंने जो उला हुआ स्वेटर है और, और जो बनियन होता है उसके बारे में पहचान लिया है, कौन सा स्वेटर है और कौन सा स्वेटर नहीं है उसको भी उन्होंने पहचान लिया है। You can also try this and other and other simple experiments with a permission of your elders. ऐसे जो प्रयोग होते हैं हम लोग कर सकते हैं। देखो यहाँ पे एक गर्ल है और एक बॉय है, उन्होंने अलग-अलग प्रकार के बहुत प्रयोग किए हैं। आंखें बंद होकर भी उन्होंने सब चीज़ों को आइडेंटिफाई कर लिया है, लेकिन वह कैसे करते हैं वह अभी हम आगे देखेंगे। ओके।